अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ chicken tikka की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है, ये मेरे तरीके से बनाना बताऊंगी। चलिए इसको रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ये boneless chicken ली हूँ, ये 500 ग्राम boneless chicken है। इसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर कर ली हूँ। आप इसको छोटा बड़ा जैसे भी इसको कट कर कर ले सकते हो। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़े से पाउडर मसाले। यहाँ पर मैंने ये garam masala पाउडर ली हूँ हाफ़ चम्मच, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने kasoori Methi ली हूँ, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर ली हूँ, आधा चम्मच काला नमक लिया है, एक चम्मच धनिया पाउडर ली हूँ। ये chicken क्यूब है, आप chicken पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा मैंने ज़ीरा पाउडर ली हूँ, हाफ़ चम्मच यहाँ पे मैंने नॉर्मल नमक ली हूँ। अब इन सब मसालों को ये chicken में डाल देंगे। सब पाउडर मसाले ऐड करने के बाद अब यहाँ पर ऐड करेंगे, यहाँ पर मैंने ये तीन बड़े चम्मच ये गाढ़ी दही ली हूँ। अब ये दही को भी इसमें ऐड करेंगे chicken में। यहाँ पर हम लोग को गाढ़ी दही का ही इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे ऐड करेंगे ये दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। ये पाँच से छः मैंने हरी मिर्च को क्रश कर कर ली हूँ, आप इसको मिक्सर जार में पीस कर भी ले सकते हो, मैंने क्रश कर कर लिया है। अब यहाँ पर ऐड करेंगे ये दो बड़े चम्मच Lemon juice. अब इन सबको chicken के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को। इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि chicken में अच्छे से मसाले लग जाए। अब यहाँ पर मैंने chicken को मिक्स कर लिया अच्छे से। अब यहाँ पर मैंने एक कोयले का बघार दूंगी। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा स्टील का कटोरी रख दी हूँ। यहाँ पर कोयले को भी मैंने अच्छे से गर्म कर ली हूँ। अब ये कोयले को स्टील के कटोरी में रख देंगे। अब इसके ऊपर आधा चम्मच जितना oil डाल देंगे कोयले के ऊपर। अब यहाँ पे ढक्कन बंद करेंगे और इसको 10 से 15 मिनट के लिए इसको इसी तरह छोड़ देंगे ताकि इसमें अच्छे से एक स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए। 10 से 15 मिनट बाद लीड को हटा लेंगे और ये जो कोयले में जो हम लोग ने oil डाला था इसको oil को भी ये chicken के ऊपर डालेंगे ताकि इसका भी एक स्मोकी सा अच्छा सा फ्लेवर इसमें आ जाए। अब इसको एक बार वापस से एक अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर कर ले लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अभी चलिए इसको फ्राई कर कर ले लेते हैं। यहाँ पर मैंने ये नॉन स्टिक पैन ली हूँ, एक ग्रिल पैन लिया मैंने। इसमें बड़े चार चम्मच जितना oil डाल दूँगी। अब ये chicken को इसमें एक एक करके डालते हुए जाएंगे और गैस के फ्लेम को स्लो मीडियम पे रखेंगे। इस तरह से सब chicken के पीसेस को डालते हुए जाएंगे और उसको दो से तीन मिनट के लिए cook करेंगे स्लो मीडियम फ्लेम पे। दो से तीन मिनट बाद इसको पलट लेंगे। इस तरह से इसको सब chicken के पीसेस को पलट कर ले लेंगे। ये chicken जल्दी से पक जाता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना। ये बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी और झटपट से बनने वाली chicken tikka की रेसिपी है। आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe करना ना भूलें।
अभी दो से तीन मिनट हो चुके हैं, अभी हमारे chicken cook हो चुके हैं। देखिए अभी chicken भी पक चुका है। अब चलिए अब इसको मैं प्लेट में निकाल कर ले लूँगी। यहाँ पर मैंने प्लेट में एक टिश्यू पेपर ली हूँ ताकि इसकी एक्स्ट्रा ऑयल जो है टिश्यू पेपर में सोख हो जाए। इस तरह से सब chicken पीसेस को हम लोग निकाल कर ले लेंगे। अभी हमारे chicken tikka बनकर तैयार है। चलिए इसको अभी हम लोग प्लेटिंग कर कर ले लेते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना और आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।